तो भी अगर गले में बहुत ज़्यादा खराश हमेशा बना हुआ रहता है, कफ रहता है, गले में हमेशा खिचखिच बनी रहती है, आप हर दो से तीन सेकेंड के बाद अगर अपने गले को <clears throat> इस तरीके से अगर आप साफ़ करते रहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपको गले में दर्द होता है, अगर आप पानी को निगलते हैं उस समय भी अगर आपको दर्द होता है तो ये आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको क्या हुआ है। इसे हम लोग साइंटिफिक भाषा में Granular pharyngitis भी कहते हैं। इसकी वजह से गला में सूखापन भी बना हुआ रहता है। इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में विस्तार से बताया है, इसको पूरा देखिएगा। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति पांडे। अगर गले में हमेशा खिचखिच बनी हुई रहती है, हमेशा आप गले को हर दो से तीन सेकेंड के बाद उसे साफ़ करते रहते हैं, खराश को हमेशा क्लीन करने की कोशिश करते हैं, या फिर अगर आपका कफ रहता है, आप हमेशा कफ को निकालने की कोशिश करते हैं और वो अगर नहीं निकलता है तो फिर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हुआ है अभी। इसे हम लोग साइंटिफिक भाषा में Granular pharyngitis कहते हैं। इसकी वजह से गला जो है वो हमेशा सूखा सूखा महसूस करता है। इस सूखापन के कारण हमेशा गले में दर्द भी बना हुआ रहता है। तो मैं अभी आगे इस वीडियो के अंत तक आपको ये भी बताने वाली हूँ कि कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे हैं जिसको कि अपना करके आप अपने इस Pharyngitis की जो प्रॉब्लम होती है उससे राहत पा सकते हैं। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि ये Granular pharyngitis कहते किसे हैं। गले में अगर छोटे-छोटे दाने हो जाएं, कभी-कभी अगर इन दानों का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, मतलब two to three M M size हो जाता है, कभी ज़्यादा बड़ा होकर के सेंटीमीटर्स में भी बदल जाता है, तो pharynx में अगर कोई inflammation हो जाती है तो हम लोग मिला करके Granular pharyngitis कह देते हैं। इन गले में होने वाले जो दाने होते हैं वो बहुत ज़्यादा डेंजरस टाइप दिखाई देते हैं। ऐसा लगता है जैसे कि गले में कोई बहुत बड़ी बीमारी हो गई है, पर घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। ये इचीनेस वाली प्रॉब्लम जो होती है या ये जो Pharyngitis की प्रॉब्लम है, ये हमको आपको किसी को भी हो सकती है। ये जो होती है वो एटमॉस्फेरिक चेंजेस की वजह से भी होती है, लेकिन ये बिल्कुल भी कैंसर नहीं है। इसे लोग कैंसर से रिलेट करने लगते हैं। उन्हें लगता है कि गले में कोई भी रेडनेस होना या फिर गले में अल्सर्स का होना या गले में ऐसे कोई भी फफोले फोड़े अगर होने लगे हैं और वो हीलिंग चूँकि जल्दी नहीं हो रहे हैं, महीने दो महीने हो चुके हैं, ये सबसे पहले दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ आता है कि ये कैंसर हो गया। बट ये कैंसर बिल्कुल नहीं है, ये Granular pharyngitis है। मतलब आपके pharynx में inflammation हो गई है, ये छोटे-छोटे पिंपल्स जैसे दाने हो गए हैं जो कि जल्दी से हील नहीं कर रहे हैं, क्योंकि एटमॉस्फेरिक चेंजेस, एलर्जिक चेंजेस और ऐसे बहुत सारे पॉजिटिव factors जो हैं वो इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। सबसे पहले हम लोग इसके रीज़न को समझते हैं कि ये Granular pharyngitis होते क्यों हैं।
सबसे नंबर वन चीज़ है, अगर ठंड का समय है तो आपके गले में ये ठंड की वजह से बहुत ज़्यादा ड्राइनेस बना हुआ रहता है, गला जो है वो सूखा सूखा महसूस करता है, जिसे हम लोग Sore throat बोलते हैं, गले का सूखापन होना। इसकी वजह से भी Pharyngitis की प्रॉब्लम जो है वो होने लगती है। अगर आप बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखते हैं या चिल्लाते हैं, लोगों की आदत होती है बहुत ज़ोर ज़ोर से बात करना, तो इस वजह से भी Pharyngitis की प्रॉब्लम जो है वो होती है। तो हमें चाहिए कि इस टाइप के जो पेशेंट होते हैं उन लोगों को बहुत स्लो बात करना चाहिए, धीरे बात करना चाहिए। और अगर उन्हें बात करने में दिक्कत हो रही है या उन्हें दर्द हो रहा है गले में तो उन्हें कम से कम बात करने की कोशिश करनी चाहिए। नंबर थ्री रीजन्स होते हैं हैबिट्स, जिसमें कि सबसे कॉमन हैबिट होता है smoking की हैबिट। जो लोग भी स्मोक करते हैं तो उनके जो धुआं होते हैं वो pharynx में जाते हैं और pharynx को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देते हैं। और smoking में ऐसे बहुत सारे निकोटिन के कण होते हैं जो pharynx के जो दीवारें होती हैं वहाँ पर जा कर के चिपक जाते हैं और उसमें एक एलर्जिक रिएक्शन करते हैं, जिससे कि ये छोटे-छोटे दाने जो हैं वो उभर करके बाहर आते हैं। और चूँकि आप अपने हैबिट को क्विट नहीं करते हैं, जैसे ये जो धुआं होता है वो हमेशा आपके गले को जो है वो इरिटेट करता है, जिस वजह से वो प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म होने की बजाय और धीरे-धीरे बढ़ने लगती है। नेक्स्ट रीजन ये होता है कि पॉल्यूशंस, इतना ज़्यादा अभी पॉल्यूटेड एरिया होता है, अगर धुआं है या फिर गाड़ी वगैरह के जो धुआं निकलते हैं उनकी वजह से, पॉल्यूटेड एयर की वजह से एक एलर्जी जो है आपके गले में होना स्टार्ट हो जाता है। वो डस्ट जो होते हैं उसके पार्टिकल्स भी आपके गले में जा करके आपके गले को ख़राब कर सकते हैं और ये Pharyngitis की प्रॉब्लम जो है उसको बढ़ा सकते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीने की वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ठंडा पानी जो होता है आपकी गले में ड्राइनेस को बढ़ाता है और अगर ड्राइनेस बढ़ता है उसकी वजह से भी वहाँ पे जो है छोटे-छोटे दाने जो है वो उभर करके आते हैं, जिससे कि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है। आपके गले में हमेशा से खराश बना हुआ रहता है और कफ की प्रॉब्लम होती है, तो उस कफ को अगर आप निगलने लगते हैं जिसकी वजह से आपके गले में प्रॉब्लम जो है वो बढ़ने लगता है। तो ऐसा हम कोशिश कीजिए कि गले में जो कफ बनता है उस कफ को आप स्पीट आउट करने की कोशिश कीजिए। उसको निगलेंगे तो bacterial infection जो है आपके बॉडी में ज़्यादा होने लगेगा। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बच्चे और बड़े दोनों में ये चीज़ देखने को मिलता है कि उनके नेज़ल कंजेशन की प्रॉब्लम होती है, मतलब उनका नाक जो है वो बंद बंद महसूस करता है, जिसकी वजह से वो मुंह से सांस लेना स्टार्ट कर देते हैं, जिसे हम लोग माउथ ब्रीदिंग कहते हैं। उसकी वजह से भी डायरेक्ट ये जो हवा होता है वो आपके मुंह में जाता है और आपके pharynx को ड्राई कर देता है, जिसकी वजह से भी Pharyngitis की प्रॉब्लम जो है वो होने लगती है। बहुत सारे लोगों के जो टॉन्सिल्स होते हैं उसमें बहुत इन्फेक्शन देखने को मिलता है। कुछ लोगों के टॉन्सिल स्टोन बन जाते हैं, कुछ लोगों में टॉन्सिल्स जो होते हैं वो बड़े-बड़े हो जाते हैं, मतलब टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये चीज़ें जो होती हैं उसकी वजह से भी आपका डिस्ट्रिक्टेड हो जाता है, आपका गला खाने को निगलने में ये सब में प्रॉब्लम होने लगती है, जिससे कि pharynx की जो दीवार होती है वो इरिटेट हो जाती है, उसकी वजह से भी Granular pharyngitis होती है।
ये हमारे जो टॉन्सिल्स होते हैं उसके बीच में यूवुला होता है, वहाँ पे यूवुला की अगर साइज़ बढ़ जाती है तो भी उसकी वजह से भी ये डायरेक्ट प्रभाव देता है Pharyngitis को। तो ये सारे बहुत सारे रीजंस थे जिसकी वजह से Granular pharyngitis होती है। पर Granular pharyngitis कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये एक तरह का बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी होता है। तो इसीलिए अगर किसी को एक दो महीने से अगर Pharyngitis है तो भी घबराने की बात नहीं है, आप उसको ट्रीट कर सकते हैं घर पे ही कुछ घरेलू नुस्खों से। और अगर फिर भी अगर वो ठीक नहीं होता है तो फिर इसके लिए बहुत ही सिंपल ट्रीटमेंट होता है जो मैं आपको क्विकली समझा दूंगी। सबसे पहला घरेलू नुस्खा ये होता है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, जिससे कि आपका गले में हाइड्रेशन की कमी ना हो, आपका गला जो है हमेशा सूखापन जो महसूस करता है वो सूखापन महसूस ना करे। सेकेंड है, आप खाने में प्रोटीन बहुत ज़्यादा यूज़ करना है, मतलब दाल, अनाजें या फिर आपको ड्राई फ्रूट्स ये सब ज़्यादा लेना है, जिसकी वजह से आप में रिकवरी का जो रेट है वो ज़्यादा हो। ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो खुद से अपने आप को सही कर लें। आपको कम से कम कॉफ़ी को पीना है, क्योंकि कॉफ़ी जो होता है वो आपकी बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा पानी जो होता है वो आपकी बॉडी से एक्सक्रीट हो जाता है, जिसकी वजह से बॉडी में हाइड्रेशन की कमी हो जाती है। आप लेमन टी ले सकते हैं, ग्रीन टी ले सकते हैं, या फिर ऐसा कोई भी टर्मरिक टी ले सकते हैं। कोई भी ऐसा आयुर्वेदिक टी जो है वो घर पे बना करके भी आप यूज़ करेंगे, उससे भी आपका गला जो है वो बहुत ही मॉइस्ट बना रहेगा। आपको लिक्विड डाइट जो है वो ज़्यादा लेना चाहिए इस Pharyngitis के केस में, जिससे कि वो आपके जो granules बने हुए होते हैं वो इरिटेट ना हो और उनकी साइज़ में कमी हो जाए। आपको जो भी हैबिट्स है बिल्कुल हैबिट को क्विट कर देना है, आप अपने से कर सकते हैं, जिससे कि आपका ये Pharyngitis की प्रॉब्लम जो है वो कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगी। अगर बहुत लंबे समय तक डेढ़ से दो महीने का Pharyngitis अगर आपको हुआ है तो इसको ठीक होने में कुछ दिन लगते हैं, लेकिन अगर वो स्टार्टिंग में है तो आपको एक वीक में ही इसके रिजल्ट जो है वो देखने को मिलने लगते हैं। ये भी अगर किसी को Pharyngitis है, एलर्जिक Pharyngitis है या फिर किस टाइप का Pharyngitis है वो डिनोट आप कर सकते हैं। जितने भी मैंने कॉजेज़ बताए हैं उसमें से कोई ना कोई एक कॉजेज़ होते हैं आपके Pharyngitis होने के, तो डिसाइड आप कीजिए कि आपको कौन सी प्रॉब्लम है, उस वजह से तो उस वजह को आप ख़त्म कीजिए, आपके Pharyngitis की जो प्रॉब्लम है वो अपने आप ही कुछ दिनों में ख़त्म हो जाती है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होता है कि आपको नॉर्मल सलाइन से गार्गल करना होता है, मतलब गुनगुना पानी है उसमें सॉल्ट को डालिए और उससे आपको गरारे करने हैं दिन में दो से तीन बार। ये गरारे जो होते हैं वो आपके जो कफ बने हुए होते हैं उनको वो पतला कर देते हैं, जिसकी वजह से आप उसको स्पीड आउट कर सकते हैं। तो ये जो थी बहुत ही आसानी घरेलू उपाय हैं जो आप लोग घर पे सुने भी होंगे, आप इसको आजमा के देख सकते हैं, आपको इससे काफ़ी आराम मिलेगा। अब इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो कि अगर आपको Pharyngitis होना है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ कंफर्मेशन ज़रूरी है कि आपको क्या हुआ है, Pharyngitis ही हुआ है या फिर अदर कोई और प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले अपना ट्रीटमेंट आप खुद से मत कीजिए, एक से दो दिन सिर्फ देख लीजिए अगर आपको प्रॉब्लम है तो, वरना आप डेंटिस्ट या ईएनटी के पास जा करके आप इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं। अगर आपको कफ की वजह से प्रॉब्लम है तो उससे रिलेटेड जो भी कफ है, अगर ड्राई कफ की प्रॉब्लम है तो आपका ऐसे बहुत सारे मेडिसिन आते हैं, जिसमें सालब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन ऐसे बहुत सारे कॉम्पोजिशंस होते हैं, वैसे कफ सिरप का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर उसकी वायरल इन्फेक्शन की वजह से अगर Pharyngitis हुआ है तो आपको इसका मतलब फीवर भी हो सकता है, तो उसके लिए आप फीवर के लिए मेडिसिन ले सकते हैं, पैरासीटामोल का डोज ले सकते हैं। और वायरल इन्फेक्शन है तो उसको ठीक होने में सात से आठ दिन का समय लगेगा, उसके बाद आप खुद ही ठीक हो जाएंगे। अगर कोई bacterial infection से अगर आपको Pharyngitis हुआ है तो आपको उसके लिए antibiotics के डोज के साथ साथ आपको मेडिसिन चलाने पड़ेंगे। तो ये कंडीशंस के हिसाब से मेडिसिन होती हैं। बहुत सारे लोग मुझसे डायरेक्ट पूछते हैं कि मैडम इस चीज़ का मेडिसिन बताइए। तो जब भी कभी किसी भी कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको होती है तो जब तक उसको प्रॉपरली आंख से देखा नहीं जाता, उसके टेक्सचर को देखा नहीं जाता है, तब तक उसके मेडिसिन को बता पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हर डिजीज़ के लिए हज़ारों दवाइयाँ होती हैं जिनको दिया जा सकता है। तो ऐसे क्वैक वाला काम नहीं करना है, आपको पर्टिकुलर एक डॉक्टर के पास जा करके अपना प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है और ट्रीटमेंट को कंप्लीट करना है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। फिर भी अगर आपके मन में इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहा हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, बहुत जल्द उसका आंसर करेंगे। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके साथ हमेशा शेयर करते रहेंगे, लाते रहेंगे नए नए वीडियोस। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने आसपास के लोगों का ध्यान रखिए। Take care, bye bye.